हाई गाइस वालकम बाक विद अनदर ब्लॉग आप सब ठीक होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आज हम लोग बात करने वाले हैं शेंगन वीजा के डॉकुमेंट्स जो हमें चाहिए होते हैं अगर आप शेंगन वीजा अप्लाई करने का सोच रहे हो बेसिकली हमारे य चाहिए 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 चाह अगर पहले की आप दो वीडियो देखना चाहरे हो तो वेलकम तो पार्ट थरी शेंगन वीजा लेने के लिए तो चलिए जी विदाव वेस्टिंग अनीमोर टाइम फटा फट से वीडियो की शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमारा बैसिक प्रšक्षा माल дост अगर हो गया जब आम हम वीजा प्लाइ shimmer कर्ले का इंद कर लिया है कि कौनशी कंट्री के लिए कि वीजा गवर बीज अगुए तर आपको आपको अप्लिकेशन फर्म वीजा यह एप्लिकेशन जो फिर एलता है अगर आप एप लिए प्लाई कर रहा हो तो इतली का रह यह हार है तो वो सारे Switzerland तो Switzerland वैसे तो हम मैं वीडियो बनाने वाली हो इसके बाद ही हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी कि step by step अगर आप जो है अपना apply करना चाहते हो वीजा तो वह कैसे कर सकते हो मतलब step by step नेक्स्ट वीडियो में पहले मैंने सोचा कि हम बाकी सारी चीजे कवर कर लेंगे आप अपने पेपर वर्क के साथ अपनी सारी मतलब त्यारी के साथ त्यार रहोंगे फिर आपको end में step आता है कि अब चलो मैं ready हूँ यह करना है तो अब apply कर लेते हैं अब application form हो गया नमबर दो पर application form आपने अपनी country के accordingly आपने फिल कर देना है अब बर नमबर तीन पर जो बात आती है two recent photographs आपकी दो photograph चाहिए होगी recent वाली वह आप कहीं से भी जाके मतलब करवा सकते हो बोलके कि मुझे वीजा के लिए फोटो चाहिए उनको sizing बगरा photo की पता रहती है तो व उसे साब से आपको photo करके दे देंगे और उसके बाद बात आती है हमारी reservation की मतलब की हमारी hotel की reservation जहां पे भी आपने जाना है जिस भी country में जाना है वहां की आपके बास hotel की reservation होनी बहुत जरूरी है आपको payment करने की ज़रूत नहीं है बट आपकी reservation होनी चाहिए आपको reservation के papers दिखाने पड़ते हैं, उसके बाद बार ही आती है हमारी फ्लाइट की टिकेट, फ्लाइट की टिकेट, जी हाँ, that is probably, वीर्ड तो नहीं है वैसे, क्योंकि जब आप कैनेडा के लिए वीजा अप्लाइ करते हो, as a tourist, तो वो देखते हैं, कि आपकी प्लैनिंग कितनी है, आपक मतलग क्या प्लैन है आपका कैनेडा से वापसानेगा, तो डेफिनली आपके पास राउंड ट्रिप की ही टिकेट होनी चाहिए, ठीक है, राउंड ट्रिप की टिकेट, अगर तो आप एक ही कंट्री में जा रहे हो मनलो आप इटली जा रहे हो, और इटली से वापसाँगे, तो फिर obviously Italy की go and one way and two way मतलब round trip ticket होनी चाहिए अगर मान लो आप Italy जा रहे हो पहले फिर उसके बाद आपने दो-चार कंट्रियां और घूमनी है जाने की Greece भी घूमना है France भी घूमना है इधर उदर सब घूमना है तो obviously आप सोच रहे होगे जो आपकी last destination country होगी आप वहीं से बापसी की flight लोगे तो destination मतलब entry आपकी होगी Italy में और last जो country होगी वहाँ से आपका out होगा तो आपको जो आपकी आइटनरी है उस पे हम आएंगे end पे उस पे आपको पुरा plan इसी साब से लिखना पड़ेगा तब ही आपकी वो जो टिकेट है उस हिसाब से ही होनी चाहिए मलड to go जो आपकी आइटनरी में आपने लिखा होगा कि मैंने यहां से यहां से यहां से यहां जाना है उसके according ही आपको tickets बुक करनी है वो match करना चाहिए सब तो यह था हमारा फ्राइट का टिकेट बेसिकली आपको राउंट ट्रिप की टिकेट चाहिए जहां से भी जा रहे हो जो भी प्लान है उस हिसाब से ठीक है और बहुत और बहुत ही इंपोर्टन डॉक्मेंट इंशोरेंस ट्रैवल इंशोरेंस जी हां जब आप यॉर्प का व इलाज हो पाए इसलिए उसमें 30,000 यूरो की आपकी कवरेज होनी चाहिए यह आप चाहे लिख लो चाहे जैसे मरजी कर लो 30,000 की आपकी कवरेज होनी चाहिए वो आपको पता करना पड़ेगा ट्रैवल किसी इंशोरेंस एजेंट से कि आपकी ट्रैवल इंशोरेंस अगर करवाना चाहते हो तो कवर 30,000 यूरो माला कवरेश 30,000 की ठीक है तो वह आपको बता देंगे कि आपका कितने की इंशोरंस पढ़ेगी डिपेंडिंग ओन हाओ लॉंग यू आर गुए आप जा रहे हो हाओ लॉंग आ यू गिन अस्टे दियर हाओ लॉंग यू इन यह सारे डोकुमेंट हो गए उसकी बाद हमारी आजती है इंप्लॉइमेंट की इंप्लॉइमेंट स्टेटस के आपका अगर तो आप स्टिल जॉब कर रहे हो कहीं पर भी हो जॉब कर तो आपको जॉब लेटर और नो अब्जेक्शन लेटर वगरा जो है अपने इंप्लॉ लेटर चल जाएगी उसमें कोई बड़ी बात नहीं है उसके बाद अबिसले अगर आप जॉब करते हो और अगर आप घूमने जा रहे हो तो बैंकर स्टेटमेंट तो मस्ट है राइट पैसे तो देखने है उन्होंने कि आपके वास पैसे है भी जा नहीं रहे तो वह कितने है क्या प्रोसस है वह सारी चीज़े फिनेंशल स्टेटमेंट 3-6 मंथ की आप लगा सकते हो फिनेंशल स्टेटमेंट आपको चाहिए 3-6 मंथ जितनी जादा रहेगी उतना जादा अच्छा रहेगा तो आपके लिए सही रहता है 6-month की स्टेटमेंट लगा दो साथ में तो वह वह गया आपका जॉब लेटर होगी पेपर वक उसका हो गया और ट्रेवल इंशुरंस होगी टिकेट होगी और वह सब कुछ हो गया तो अब लास्ट में बारी आती है आइपनरी की आइपनरी बेसिकली आपका सारा ट्रिप मतलब कि एक लेटर ओफ एक्स्प्लानेशन क जिसमें आप उनको सब बताओगे कि यॉर्प क्योंकि वीजा आप किसी भी कंट्री का क्योंकि ये शैंगन में आती है सारी कंट्री तो शैंगन में आप किसी भी कंट्री का वीजा अपलाई करो आपको मिलता शैंगन वीजा ही है तो उनको जानना बहुत जरूरी है कि शैं तो वो सब कुछ आपको अपनी आपनी में लिखना पड़ता है कि अगर आप पहले पैरिस लेखने जा रए और ठीक है तो आपको पूरा पड़ेगा कि मैं सबसे पहले पैरिस में लैंड करूंगा ठीक है! वहां के एरपोर्ट के बारे में वहां पे जिस भी होटल में आपने स्टेक करना है जा आपने एरबीन बी में स्टेक करना है तो वह सारी चीजे आपको मेंशन करनी पड़ेगी तो उसके बाद मेरी इतनी तारीक को यहां से वहां की फ्लाइट है जहां भी जो भी प्लान है उ तो आप सिर्फ एक country का भी लिखके मतलब बापस आने का जादा आपको जिंजट करने की फिर जुरूरत नहीं है आप एक ही country का भी लिखके अपना बापस आने का round trip वहीं से कर सकते हो कि मुझे यहीं जाना है और यहीं से बापस आजाना है ठीक है अगर आप actual में घूमने जा मैच करने चाहिए फ्लाइट की टिकेट भी मतलब डमी टिकेट ले सकते हो ऐसा नहीं है कि आपको actual में original टिकेट ही लेनी पड़ेगी डमी टिकेट ले सकते हो वो चल जाएगा डमी टिकेट की कोई दिक्कत नहीं आती वो ले लो रëzorvation hotel की मैंने आपको बोला reservation सिरफ बुक करो रिजर्फ करो Ohh Pay नत करो आपको नहीं पता आपको वीजा मिलना और नहीं मिलना आप सिरफ रिजर्व करो हम भी यहां पे जब कहीं गूमने जाते हैं तो ऑम सिरफ रॉजर्व करते हैं payment हम वहीं पर जाकी करते है तो यह होता है तो that's all यह थे सारे important document visa application धिहान से भरना visa application में वैसे आपको next video में जैसे मैंने आपको बोला कि मैं बताऊंगी कि कैसे apply करना तो next video में आपको step by step किसी भी एक country को हम चूज कर लेंगे most probably I'll be choosing Switzerland तो वह सारा चूज करके मैं आपको step by step दिखा दूँगी कि form कैसे फिल करना तो that's all for today thank you so much guys for watching this video I hope आच की video आपको useful लगी होगी लगी है तो video को like and share ज़रूर कर देना चैनल पर नए आया तो subscribe के भी न चाहिएगा बबबबाई टेक कर मिलते हैं अगले ब्लॉग में अगली वीडियो के साथ बबबबाई